Hello everyone, my name is Supriya and welcome to my channel आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है आपके पार्टनर की करंट फिलिंग्स के बारे में जी हाँ, हम जानेंगे कि आपके पार्टनर की करंट फिलिंग्स आपके लिए क्या है उनकी इमोशन्स आपके लिए क्या है आपके पार्टनर की पिलिंग्स जानने के लिए मैंने पहले ही पाईल 1, पाईल 2 और पाईल 3 आपके लिए रेडी करके रखे हैं ताकि आपका वक्त जाया ना हो अभी आपको करना क्या है आपको इस वीडियो को 2 मिनिट के लिए पॉँज करना है और चेक करना है कि इन में से कौन सी पाइल आपको ज़्यादा अट्रक करती है और आपको उसी पाइल को चुनना है याद रखिए आप एक ही पाइल चुनिए ताकि आपको आपके पार्टनर की current emotions और feelings पता चल पाए वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि मैं इस चानल के उपर spirituality, law of attraction, law of assumption, tarot का trading regarding videos लाती रहती हूँ on regular basis तो अगर आपको इन topics में interest है तो आप मेरे चानल को subscribe कर सकते हो ठीक है तो चलिए बिना किसी दरीके शुरू करते है इस वीडियो को और चेक करते है कि Pile 1 के partner की current feelings क्या है उनके लिए तो चलिए देखते है Pile 1 ओके, I was triggered तो Pile 1 जिनोंने भी चुनी है Pile आपके partner जो है आपको देखते ही उन्हें कुछ हो जाता है उनको एक trigger मिल जाती है कि मतलब कोई ऐसा होता है ना कि कोई ऐसा व्यक्ती जिसको आप देखके अचानक से खुशी का एहसास हो जाता है भले ही हम गम में हो, किसी भी चीज में हो जब भी उस partner का नाम आता है, उस इनसान का नाम आता है वो time हमारे चहरे पे खुशी आ जाती है जिसे मासूम से छोटे बच्चे होते हैं, जिन्हें देखकर हम हर गम भूल जाते है हर तकलीव भूल जाते है वैसे ही आपके partner आपके लिए महसूस करते है जब भी आपका नाम उनके जुबा पर आता है या आपको वो याद करते है वो सारी चीजे भूल जाते है उनको एक emotional trigger जाती है कि yes, you are my life partner you are my love life तो मतलब ये बहुत ही अच्छी feeling है आपके लिए आपके partner की pile 1 तो congratulations for that अभी देखते हैं pile 2 के partner की current feelings क्या है उनके लिए ओके, I can't tell how you feel आप इसको अच्छे से देख भी सकते है आपके partner आपको इतना बेताहाशा चाहते है कि वो express नहीं कर सकते words में कि आप उनके लिए क्या हो आपका साथ होना उनको क्या feel करवाता है क्या महसूस करवाता है आपकी presence उनकी जिन्दगी में बहुत ज़्यादा माइने रखती है जी हाँ यह बहुत अच्छी बात है कि किसी की जिन्दगी में आप इतने ज़्यादा महतवर रखते हो आपके importance किसी के life में इतने ज़्यादा है कि वो अपनी भावना है शब्दों में बया नहीं कर सकते बहुत ही सुन्दर feeling है यह जो आपके partner अभी आपके लिए feel कर रहे है तो overall pile to आपके जो partner है आपको बता नहीं सकते कि वो आपको कितना प्यार करते है वो आपको लेके क्या feel करते है महसूस करते है भले ही ऐसे भी हो सकता है कि आपके partner कोई silent type के इंसान हो जो ज़्यादा बाते नहीं करते या अपनी बाते ज़्यादा express नहीं करते सब के सामने ये भी हो सकता है किसी की partner की खुवी और that's why वो बता नहीं सकते कि वो आपको कितना चाहते है कितना बेतहाशा प्यार करते है ठीक है pile 2 तो चलिए हम अभी बढ़ते है pile 3 के तरफ और देखते है उनके partner की feelings और emotions क्या कहते है उनके लिए okay so I am lost and confused pile 3 आप अगर आपने ये card चुना है आपने ये pile 3 चुनी है तो आपके partner जो है ना कही ना कही आप में खोए हुए है मतलब रहता है ना कि अगर हम किसी के सामने बढ़ते हैं बहुत बार अगर आप सच्चे प्यार में हो तो आपने ये feel किया होगा कि आप किसी के सामने बढ़ते है वो इनसान आपके साथ बाते करते जा रहा है बड़बड करते जा रहा है पर आप उसकी आखों में हुए हुए हो आप उसकी यादों में उसके चेहरे में मदहोश हो कुछ सूच नहीं रहा तो ऐसी sort of feeling आपके partner के मन में अभी है या आप कोई ऐसे व्यक्ति भी हो सकते हैं जिनके partner अभी मतलब आपको express नहीं कर पा रहे हैं कि वो आपको क्या बताना चाहते हैं ऐसा भी हो सकता है कि आपके रिष्टे में कोई ऐसी बात है जो आपका partner आपको बताना चाहता है but that person is confused कि मैं आपको बताओ या ना बताओ ये सुनके आप कही परेशान ना हो जाओ या कोई दिक्कत ना आ जाए आपके रस्ते में आपके relationship में उस वजह से आपके partner जो है ना काफी जादा परेशान है या फिर ऐसे भी हो सकता है कि आपके partner जो है ना वो आपको प्यार का इजहार करना चाहते है but वो confused है कि कैसे करे अगर आपकी love stage जो है love life जो है आपकी अभी चालू होने वाली है या आपको पता है कि आपका life partner है and वो immediately आपको अभी propose करने वाले है तो that person is confused and lost कि मतलब आपको कैसे propose करें कैसे approach करें उनके मन में थोड़ी सी हिच की चाहत है तो यही सारे messages है और यही सारी feelings है आपके partner की pile 3 आपके लिए तो I hope मुझे ऐसे लगता है कि आपका आपकी ये partner की current feelings आपको पसंद आई होगी आपके साथ resonate कर पाई होगी मैंने पूरी तरह से कोशिश करी है कि आपको आपके partners की exact feelings बता पाऊ जिससे आपको उनके emotions जानने में help हो आपके रिष्टे में help हो अगर ऐसा है तो please इस वीडियो को like कीजिए दूसरों के साथ share कीजिए ये reading अगर आपके साथ resonate करती है तो आप मुझे comment section में बता भी सकते है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी ठीक है और मैं आपको मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए अगर आप सच में ऐसे person हो जो spirituality, law of attraction, law of assumption and tarot का ड्रेडिंग में interest रखते है तो आप मेरे चैनल को subscribe भी कर सकते है ठीक है चलिए फिर मैं आपको मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए have lovely day and night keep manifesting and stay happy with your partner. Bye guys!